नमस्कार, मैं अनिल पुसदकर, स्वागत है आपका ग्लिब्स डॉट इन में। बात करते हैं खरी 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 मजदूरों की ज़िंदगी पर। मजदूर जो रोजी रोटी कमाने अपने घर बार छोड़ के दूसरे प्रदेश में, दूर गांव में जाकर मालिकों के लिए अपना पसीना बहाते हैं, खून पसीना बहाते हैं और मालिक के लिए चांदी सोना गला कर देते हैं, कमा कर देते हैं। और काम निकल जाता है तो वही मालिक उन्हें दूध से मक्खी की तरह निकाल कर फेंक देता है। मजदूर जिसकी हैसियत इस देश में कुछ नहीं, एक दिन वो पूजा जाता है वोट वाले दिन, वोट वाले दिन उसकी हैसियत होती है, उसको चेपटी से लेके कंबल से लेके जो चाहिए वो देते हैं और उसके बाद उसको ज़िंदगी भर मजदूर बनाए रखते हैं। मजदूर जिसके लिए एक नहीं सैकड़ों संगठन बने हुए हैं जिसके हक के लड़ने के लिए। मजदूर का सवाल एक रोटी होता है, एक रोटी दिलाने के लिए सौ से ज़्यादा संगठन है मजदूर संगठन, लेकिन मजदूर की रोजी रोटी का सवाल आज तक हल नहीं हो पाया। मजदूर जिसकी ज़िंदगी कभी भी चली जाती है, जिसकी जान कभी भी चली जाती है। मजदूर होता है नेताओं को अनुकंपा और अनुदान देने के लिए, तस्वीर खिंचाने के लिए, मोटे मोटे बयान जारी करने के लिए, घड़ियाली आंसू बहाने के लिए। मजदूर की ज़िंदगी क्या है? मजदूर क्या है? पैदा होता है, मर जाता है। अब फिर मजदूर को जीने का हक भी क्या है? काम आप देते नहीं हो, वो काम ढूंढने जाता है, वहां काम खत्म होता है तो फिर खड़ा है वो। उनको क्या मालूम था, वो तो सो रहे थे। मजदूर को अगर इतना मालूम रहता, इतना अलर्ट रहता कि किस जगह कौन सी गुड्स ट्रेन निकलती है, किस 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 ट्रैक से कौन सी ट्रेन निकलती है, तो वो मजदूरी करता। वो इसी कमरे में बैठे रहता, मंत्रालय में, सचिवालय में। लेकिन वो मजदूर, उसको मालूम ही कहाँ है, उसको तो जिंदगी का पता नहीं है, उसको अपने अगली सांस ले पाएगा कि नहीं इसका पता नहीं है। कारखाने में जाता है, गैस रिस जाती है, मर जाता है। दूसरे दिन प्रबंध संचालक के साथ जो है अनुकंपा और अनुदान की जो घोषणाएं होती है और तस्वीरें छपती है, बड़े बड़े बयान आते हैं और लोग कहते हैं कि अरे मजदूरों की सरकार, मजदूरों की सरकार। मजदूर ही एक ऐसा प्राणी है इस देश में जो आज़ादी के बाद से मजदूर ही बना हुआ है। हर कौम की तरक्की है, हर पद की तरक्की है, हर वर्ग की तरक्की है, लेकिन मजदूर एक ऐसा वर्ग है जो मजदूर था, मजदूर है और मजदूर रहेगा। मेहनत करते हुए पैदा होता है, मेहनत करते हुए जीता है और मेहनत करते हुए मर जाता है। मजदूर और कीड़े में फर्क क्या रह गया इस देश में? हैदराबाद से चले आए पंद्रह लोग आज दंतेवाड़ा के तुमनार में मिले, पंद्रह दिन पैदल जो शौक से जो रात को जो और सुबह जो जॉगिंग करते हैं वजन कम करने के लिए, उनको पंद्रह दिन चला दीजिए, शरीर ही नहीं दिखेगा। बिना खाए पिए पंद्रह दिन पैदल। भला हो बलौदाबाजार कलेक्टर कार्तिकेय का और एसपी प्रशांत का, जो निरीक्षण करते समय उनकी नजर पड़ी तो एक गाड़ी में मजदूर पा गए, गाड़ी जब्त कर ली, मजदूरों को क्वारंटाइन करवा दिया। तेरह मजदूर थे, हैदराबाद से आ गए थे, हैदराबाद से, और सिमगा तक पहुंच गए थे। हैदराबाद से सिमगा तक जाने में वो रायपुर आया ही नहीं लगता है, उड़ के चले गए। काहे की सीमाबंदी, काहे की प्रदेश की सीमाबंदी, काहे की जिला की सीमाबंदी, नक्सल क्षेत्र से निकल कर आ गए। बताओ, साधारण क्षेत्र समझ में आ गया, नक्सल क्षेत्र से भी निकल कर आ गए, जो है इनके हॉटस्पॉट है वो नागपुर, वहां से निकल कर आ गए। पंद्रह मजदूरों को डॉक्टर कामले ने एम्स के सामने रोक लिया। कहां से नहीं आ रहे? यहां से झारखंड भागे मजदूर वो कोरोना पॉजिटिव निकल गए। और फिर कर क्या रही है राज्य सरकारें? बहुत ज्यादा दिन नहीं हुए हैं। नेशनल हाईवे पे रसनी के पास, आरंग के पास जो है टोल टैक्स के पास एक पिकअप वैन पलट गई थी। दस मजदूर बैठे थे उसमें, बंगाल जा रहे थे, बंगाल, पैदल बंगाल। एक मजदूर मर गया, चौबीस साल का लड़का था। तब भी होश नहीं आया कि हमारे यहां मजदूर आ कहां से रहे हैं, कैसे सीमा पार हो रहे हैं, सीमा पे जो बैठा हुआ है उसकी ड्यूटी क्या है। हम नहीं कहते रिश्वत खा रहा होगा, लेकिन लापरवाही ऐसी कि महाराष्ट्र के मजदूर, हैदराबाद के मजदूर, जहां पर कोरोना शबाब पर है, वो लोगों को निकलने के लिए तैयार बैठा है, पता नहीं किस कितने लोग इसमें संक्रमित होंगे, कितने नहीं होंगे, सब चले आ रहे हैं और सब छत्तीसगढ़। बंगाल जाना है तो छत्तीसगढ़ से जाओ, झारखंड जाना है तो छत्तीसगढ़ से जाओ, महाराष्ट्र जाना है तो छत्तीसगढ़ से जाओ, मध्य प्रदेश जाना है तो छत्तीसगढ़ से जाओ। मजाक बना लिया छत्तीसगढ़ को। और छत्तीसगढ़ के जो सीमा के रक्षक हैं उनकी तो तारीफ पे तो मतलब थकते नहीं, थक थक नहीं सकता आदमी, इतनी तारीफ की जाए उतनी कम है। क्या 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 चौकसी कर रहे हैं, क्या सीमा बंदी है, क्या कर रहे हैं, इतना इतने मजदूर चले आ रहे पैदल। और आप शुरू हो गए वहां कि महाराष्ट्र में कांग्रेस की सरकार है, तो कांग्रेसी कह रहे हैं कि दिल्ली में मोदी की सरकार है, तो मोदी ने आदेश दिया, तो कांग्रेस ने आदेश दिया, तो रेल किसने चलाई, तो पैसा किसने दिया। मर तो मजदूर गए, उन चौदह सोलह मजदूरों की मौत के लिए जिम्मेदार कोई ना कोई तो होगा।
उन 16 मजदूरों का कातिल कौन है ये तय तो करना चाहिए। क्यों निकले वो वहां से? अगर कंपनी के संचालक ने, फैक्ट्री के संचालक ने उनको निकाल दिया था तो बड़ी बड़ी बातें जो सरकारों ने की है कि जो उसको भी निकालेगा उसको सजा देंगे, तो क्या संचालक के खिलाफ अपराध दर्ज हुआ? जहां ये काम करते थे उस, उस, उस कारखाने के मालिक को तत्काल गिरफ्तार करके उसे फांसी दी जानी चाहिए। गैर इरादतन हत्या का जुर्म दर्ज होना चाहिए उस पर। सरकार के कहने के बावजूद वो निकाल रहा है। और फिर सरकार क्या कर रही है? रोज कहीं ना कहीं से खबर आ रही है कि पैदल 300 किलोमीटर चले गए, साइकिल पे 600 किलोमीटर चले गए, पैदल 900 किलोमीटर चले गए, हजार हजार किलोमीटर पैदल चल, पैदल चल रहे हैं। आखिर कुछ तो मजबूरी होगी, खाना नहीं मिल रहा होगा तब तो पैदल भूखे निकल रहे होंगे। अगर खाना मिलेगा आदमी को, दो टाइम का खाना मिलने लगे और छत मिलने लग जाए तो वो क्यों निकलेगा? मजदूर है, अनपढ़ गंवार हो सकता है, जानवर तो नहीं है जिसको समझना है। इन 16 मजदूरों की मौत की जिम्मेदारी तय की जानी चाहिए। ये 5 लाख रुपए मुआवजा देने से कुछ नहीं होगा। इन लोगों की जो मौत का जिम्मेदार है उसको फांसी पर लटकाया जाना चाहिए। अगर कारखाना मालिक ने इनको निकाल दिया है तो उसके खिलाफ अपराध दर्ज होना चाहिए, नहीं तो फिर रोइए, रटे रटाए बयान जारी करिए, तस्वीर खिंचवा लीजिए, अपने आप को महान बता दीजिए, खुदा बता दीजिए और मजदूर को मजदूर बनाए रखिए। नमस्कार, अगले अंक तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत।
For more information, log on to www.glibs.in.